नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो दोस्तों, आज के डेट में Jharkhand Board Result 2024 को लेकर फिर से एक न्यू अपडेट आया हुआ है। आज के इस अपडेट में jac Board Result कब जारी होगा इस अपडेट में बताऊंगा। सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को लाइक और शेयर करना। आज का यह अपडेट उन विद्यार्थियों के लिए है जिन्होंने class 10th या 12th में एग्जाम दे चुके हैं और आगे रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। सभी विद्यार्थियों के लिए आज के डेट में बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ चुकी है, बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। तो चलिए पूरी अपडेट को देखते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को लाइक और शेयर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि 20 अप्रैल को निकल सकता है मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट। यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है कि जैक की ओर से ली गई मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट 20 अप्रैल को जारी होने की संभावना है। मैट्रिक का रिजल्ट 20 अप्रैल को जारी होगा, ठीक है। इसे लेकर जैक ने सारी तैयारी पूरी कर ली है। मैट्रिक परीक्षा की कॉपियों की जांच का कार्य पूरा हो गया है। मार्क्स फाइल भी तैयार कर ली गई है। यह जानकारी जैक की ओर से स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव को दे दी गई है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, <clears throat> यह जानकारी जो है जैक की ओर से दिया गया है, ठीक है, जैक की ओर से दिया गया है। जैक की ओर से स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव को दी गई है। वहीं जैक की ओर से एक पत्र झारखंड के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रवि कुमार को लिखा जा रहा है, जिसमें आदर्श आचार संहिता के बीच छात्र हित को ध्यान में रखते हुए रिजल्ट जारी करने की अनुमति मांगी जाएगी। क्योंकि देखिए आचार संहिता अभी चल रहा है, ठीक है, जिसके चलते रिजल्ट जारी होगा। तो यहाँ पर अनुमति जो है मांगी जा रही है अधिक, मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रवि कुमार को, ठीक है, रवि कुमार को यहाँ पर पत्र लिखा जा रहा है। और यहाँ वहाँ से अगर अनुमति मिल जाता है तो आप लोगों का रिजल्ट जो है मैट्रिक का रिजल्ट 20 अप्रैल को जारी कर दिया जाएगा। देखिए इंटरमीडिएट का अगर बात करें, इंटरमीडिएट परीक्षा की कॉपियों का जांच कार्य बाकी है। जैक सचिव सच्चिदानंद तिग्गा ने बताया है कि 20 अप्रैल को मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। वहीं इंटरमीडिएट परीक्षा की कॉपियों की जांच का कार्य अभी कुछ जिलों में पूरा नहीं हो सका है। इस कारण जो है इंटरमीडिएट की परीक्षा का रिजल्ट मैट्रिक के साथ नहीं जारी होगा। इंटरमीडिएट का रिजल्ट कब जारी होगा? 17 मई के आसपास। देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि इंटरमीडिएट का रिजल्ट 17 मई के आसपास यहाँ पर लिखा हुआ है कि जारी होने की संभावना है। इस बार मार्क्स फाइल तैयार करने में उच्च तकनीक का इस्तेमाल किया गया है, जिसका लाभ रिजल्ट तैयार करने में मिल रहा है। तो class 10th का रिजल्ट 20 अप्रैल को जारी होगा। वहीं क्लास 12th का अगर बात करें तो 17 मई के आसपास आप लोगों का रिजल्ट जारी हो जाएगा। class 12th का यहाँ पर कन्फर्म डेट यहाँ पर नहीं बताया गया है, जैसे ही क्लास ट्वेल्थ का कंफर्म डेट आता है आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से अपडेट दे दिया जाएगा। और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा आप लोगों के लिए कि आप लोगों को रिजल्ट कैसे चेक करना है, जैसे ही रिजल्ट जारी होता है आप लोग अपना अपना रिजल्ट कैसे चेक कर पाएंगे, नेक्स्ट एक वीडियो, नेक्स्ट मैं जो है एक वीडियो अपलोड कर दूंगा, उस वीडियो का आप लोगों को देख लेना है, ठीक है, जिससे आपको पता चलेगा कि रिजल्ट को कैसे फटाफट चेक करना है। तो आज का यह अपडेट आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में।